दोस्तों, आपको जानकर के यह हैरानी होगी कि भारत के महान chief field marshal Sam Manekshaw और पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति और पाकिस्तान के सेनाध्यक्ष जनरल याह्या खान जो हैं, वो ब्रिटिश army में एक साथ यानी उन्होंने काम किया था। दोस्तों, एक बात की तो आपको सभी को पता है कि जनरल यानी हमारे जो थे सेम मानेकशॉ, वो यानी बहुत ही बहादुर और बेमिसाल आदमी थे। ये वही सेम मानेकशॉ थे जिनके यानी indian army के चीफ रहते हुए 1971 के युद्ध में तेरह दिनों में पाकिस्तान को धूल चटा दी थी। और रोचक किस्सा देखिए कि उस समय जो जनरल याह्या खान थे वो pakistan army के चीफ थे, लेकिन इन दोनों के बीच में एक और भी यानी किस्सा जो है वो शायद आप पहली बार सुन रहे हैं, और एक किस्सा है मोटरसाइकिल का। तो दोस्तों, मैं हूं Rajkumar swami और आज यानी sam Manekshaw के यानी बहुत ही रोचक दो तथ्य मैं आपको बताऊंगा जो मुझे पता है आपने कभी भी नहीं सुने, यह मेरी गारंटी है। इसलिए वीडियो को आप पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, बात उन्नीस सौ सैंतालीस की है जब यानी सेम मानेकशॉ और जनरल याह्या खान जो हैं वो ब्रिटिश army में रहा करते थे। दोनों एक साथ में काम किया करते थे अंग्रेजों के लिए, उनकी army में थे। और उस समय क्या है, सेम के पास में एक लाल रंग की जेम्स मोटरसाइकिल हुआ करती थी। जनरल याह्या खान को वो मोटरसाइकिल जो है वो बहुत पसंद थी। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो याह्या खान ने यह बोला कि सेम आप मुझे आप अपनी यह बाइक जो है वो मुझे दे दीजिए। तो सेम भी बोले कि कोई दिक्कत नहीं है, आप ले जाइए। तो एक हज़ार रुपये में इन दोनों के बीच में यह सौदा तय हुआ था कि जनरल याह्या खान जो है वो सेम मानेकशॉ को एक हज़ार रुपये देंगे। तो याह्या खान ने यह बोला कि मुझे मैं पैसे जो हैं वो आपको पाकिस्तान जाने के बाद में आपको पूरे पैसे वहाँ से भेज दूंगा। तो सेम भी बोले कोई दिक्कत नहीं है, आप वहाँ से भेज देना। लेकिन दोस्तों, जो पाकिस्तान का राष्ट्रपति रहा, पाकिस्तान का army चीफ रहा, उसने एक हजार रुपये कभी भी sam Manekshaw को वापस नहीं दिए। और उसके बाद में दूसरी घटना होती है ठीक चौबीस साल बाद, जब उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच में तनातनी होती है और माहौल युद्ध तक पहुंच जाता है और दोनों ही सेनाएं आमने सामने थी।
और सबसे अजीब इत्तेफाक था कि उस समय sam Manekshaw भारत के army चीफ थे और जनरल याह्या खान जो हैं वो पाकिस्तान के army चीफ थे। और जब युद्ध हुआ तो तेरह दिनों के अंदर sam Manekshaw के नेतृत्व में भारतीय सेना ने पाकिस्तान को तेरह दिनों में धूल चटा दी थी। और जब उसके बाद में जब एक बार मानेकशॉ ने कहा कि जनरल याह्या खान ने मुझे एक हज़ार रुपये तो वापस नहीं दिए, लेकिन उसके बदले में उन्होंने अपना आधा मुल्क मुझे वो यानी तोहफे में दे दिया। तो बहुत बड़ी बात थी यह। तो यह तो एक रोचक किस्सा था। अब एक और अजीब यानी आपको किस्सा सुने देगा कि यानी वो कितने बहादुर और जिंदा दिल इंसान थे हमारे sam Manekshaw. तो दोस्तों, जब यानी ब्रिटिश army में ये थे तो उस समय यानी बर्मा का युद्ध चल रहा था ब्रिटिश army के अंडर में। तो वहाँ पर जो है sam Manekshaw के सामने जब यानी जापान की जो यानी इंपेरियल army थी उसके साथ में युद्ध था, बर्मा के अंदर युद्ध चल रहा था। तो जापान की इंपेरियल army की तरफ से लाइट मशीन गन से यानी अंधाधुंध फायरिंग हुई थी। तो उसमें क्या होता है, sam Manekshaw को सात गोलियां लग जाती है जो लीवर में, फेफड़े में और इनकी किडनी के अंदर यानी वो गोलियां लगती है। और हालात इनके इतने खराब हो जाते हैं कि शायद इनका बचना नामुमकिन था। तो सेम की ऐसी गंभीर हालात को देख करके इनके जो यानी इन्फेंट्री के कमांडर थे डेविड कोवन, उनको यह लगा कि सेम अब जिंदा नहीं बचेंगे। तो उन्होंने क्या हुआ था कि उनके जो यानी जो लगाते हैं army के जो इस पे जैकेट पे जो मेडल लगाते हैं, तो डेविड कोवन को जो मिलिट्री क्रॉस यानी रिबन मिला हुआ था, और वह रिबन उसी इंसान को मिलता था जो यानी मिलिट्री के अंदर जिंदा रहते हुए कुछ अच्छा काम करे, कि क्योंकि किसी मरे हुए यानी army को जवान को मेडल नहीं मिलता था। तो डेविड कोवन ने जो अपने यानी कंधे पे जो मेडल लगे हुए थे तो वो उतार करके sam Manekshaw के कंधे पे लगा दिया कि दोस्त आप अब नहीं बचोगे तो मैं आपको यह मेडल जो है वो आपके कंधे पे लगा देता हूं, क्योंकि आपने बहुत ही बहादुरी का काम किया है। क्योंकि डेविड कोविड ने को यह पता था कि इतने यानी जो सात गोलियां लगी और ऐसी सी जगहों पे लगी है तो यह बचेंगे नहीं बिल्कुल भी। लेकिन sam Manekshaw के एक अर्दली थे शेर सिंह, जैसा नाम था वैसा ही उनका काम था। शेर सिंह जो थे वो पास में ही कोई एक अस्पताल था जो army के जहाँ पे यानी घायल जवानों को लेके जाया जाता था, वहाँ पे वो sam Manekshaw को लेके जाते हैं।
लेकिन वहाँ जाकर के डॉक्टर जब उनके हालात देखता है तो डॉक्टर को भी यही लगता है कि वो सोचते हैं कि ये बचेंगे नहीं। तो वो क्या है, जवाब दे देता है कि मेरे पास में इतना समय नहीं है, मैं दूसरे घायल जवानों की सेवा करूँगा। और उस समय बहुत से, क्योंकि युद्ध चल रहा था तो डॉक्टर का भी कर्तव्य था, और उनको ऐसा लगा कि ये अब ये जो है बचेंगे नहीं, इनका खून भी बह गया, वो बेहोश थे। लेकिन शेर सिंह जो थे इनके अर्दली Sam Manekshaw के, तो वो बिल्कुल नहीं माने। वो बार बार डॉक्टर के पास जाते और ये कहते कि आप एक बार जो है वो देख तो लीजिए, क्या पता आप कोशिश करिए। तो वह डॉक्टर को क्या है जबरदस्ती वहां पे लेके आ जाते हैं। और जब वो वहां लेके आ जाते हैं, इत्तेफाक देखिए आप, उसी समय मानेकशॉ को जो है होश आ जाता है। तो डॉक्टर उनको एक ही बात पूछते हैं कि आपके क्या हुआ? तब वो ये कहते हैं मजाक के लहजे में, जबकि इतने घायल थे Sam Manekshaw, तो वो मजाक में कहते हैं कि एक गधे ने मुझे लात मार दी। तो उनको यह लगा, डॉक्टर को यह लगा कि अरे यार यह आदमी जो है अंतिम समय इसका आ रहा है, लेकिन फिर भी यह मजाक कर रहे हैं। तो वो भी क्या है, उनकी बुजदिल यानी जिंदा दिली से जो है वो प्रभावित हो जाते हैं और उनकी बहादुरी को सलाम करते हैं और तुरंत उनके यानी गोलियां निकाल देते हैं। कुछ उनकी आंतों का भी निकालना पड़ता है जो यानी काफ़ी ख़राब हो गई थी, तो वो आंतें वगैरह निकाल करके थोड़े ही समय बाद में भगवान भी सुन लेता है और Sam Manekshaw जो है वो एकदम तैयार हो जाते हैं और वापस army ज्वाइन कर लेते हैं। तो दोस्तों यह कहानी थी हमारे भारत के महान यानी army चीफ रहे Sam Manekshaw की, और सलाम करता हूं मैं उनको, दिल से सैल्यूट करता हूं ऐसे बहादुर सिपाही को जिन्होंने इस देश को अपनी सेवा दी।